ओम शांति। आज 8 अक्टूबर 2022 है। आज बाबा ने मुरली के अंदर ये कहा कि बाबा सतयुगी राजवंश स्थापन करने आए हैं, हमें सतयुगी राजा रानी बनाने आए हैं। तो राजवंश में जाने वाली आत्माओं का क्या पुरुषार्थ होगा? कैसे पता चले कि ये आत्मा सतयुग में तो जा रही है लेकिन राजघराने में जाएगी या साधारण प्रजा या साहूकार प्रजा व दास दासी? इसका मापदंड आइए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare से। हे इच्छा मात्रम अविद्या आत्माएं, अल्पकाल की इच्छाओं के कारण देवता के बजाय लेवता नहीं बनो। देते जाओ, देते हुए गिनती नहीं करो। मैंने इतना किया, इसने नहीं किया, यह गिनती करना दातापन के संस्कार नहीं। फ्राकदिल बाप के बच्चे यह बातें गिनती नहीं करते। भंडारे भरपूर हैं, गिनती क्यों करते हो? सतयुग में भी कोई हिसाब किताब गिनती नहीं रखते। रॉयल फैमिली, राजवंशी, मास्टर दाता होते हैं, वहाँ यह सौदेबाजी नहीं होगी। राजवंश अर्थात दाता का घर, तो यह संस्कार अभी भरने हैं। आज बाबा ने हमें बहुत सारी बातें बताते हुए एक चाबी दी है, वो चाबी जो हमें राजवंश में लेके जाए, और वो चाबी है दातापन। जैसे बाबा फ्राकदिल है, हमने बाबा को क्या दिया था जो बाबा हमें इतना कुछ दे रहे हैं? हमारा गीत भी बना है कि देते समय दाता ना देखे कभी किसी की जात और पात। कभी गिनती नहीं करते कि इस बच्चे ने तो इतना ही किया, मैं इतना करूं। देने वाले का काम है देते जाना। कौन कितना ले पा रहा है ये उसकी पात्रता पे डिपेंड करता है, ये उस आत्मा का निजी पुरुषार्थ है। देने वाला कभी भी सामने वाले को देखकर अपने भंडारे नहीं खोलता, लेने वाले की शक्ति चाहिए। तो हम भी दाता के बच्चे हैं। तो आज बाबा ने बताया कि राजवंशी घराने में वही जा सकता है जिसके इस समय पर बेहद के दातापन के संस्कार हों। देने में दाता कभी बार्गेन नहीं करता, गिनती नहीं करता। अगर गिनती कर रहे हैं इसका मतलब लिमिटेड ही है जिसकी गिनती की जा सकती है। जिसके पास अनगिनत है वो देने में भी क्या गिनती करेगा और कहाँ तक करेगा।
इसलिए अब हमको इच्छा मात्रम अविद्या बनकर, अर्थात सर्व भंडारे बाबा से भरपूर करके, किसी से भी कुछ लेने की इच्छा ना करके फ्राक दिल बन के बेहद का दाता बनना है, तभी बेहद की राजाई में हम जा सकेंगे। अभी का दाता बनना अर्थात भविष्य में राजवंशी ऊंच राजपद पाना। ओम शांति।